Shankaracharya Avimukteshwaranand ने गाय को राजमाता का दर्जा देने की मांग की है। इस पर Deputy CM Arun Sao का भी बयान सामने आ गया। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार शंकराचार्य की बात पर गंभीरता से विचार करेगी। हमारे संवाददाता ने उनसे खास बातचीत की, उन्होंने क्या कुछ कहा है सुनवाते हैं।
Shankaracharya Avimukteshwaranand ने कहा है कि Chhattisgarh की सरकार को भी महाराष्ट्र सरकार की तरह गाय को राजमाता का दर्जा दिया जाना चाहिए। और इस वक्त मेरे साथ आप देख सकते हैं उप मुख्यमंत्री अरुण साव जी है। साव जी, शंकराचार्य के इस बयान को कैसे देखें?
देखिए, ये धर्माचार्य हैं, इनकी बातों पर कोई प्रतिक्रिया व्यक्त करना मेरे लिए उचित नहीं है। फिर भी शंकराचार्य जी ने जो कहा है, निश्चित रूप से हमारी सरकार उस पर गंभीरता से विचार करेगी। और हमारी सरकार तो गौ माता के संरक्षण के लिए और लगातार हम काम कर रहे हैं। न केवल हम केंद्र सरकार, हमारी राज्य सरकार भी काम कर रही है। Chhattisgarh में भी हम गौ अभ्यारण्य बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, काम कर रहे हैं। गौ माता की पूजा आराधना हम लोग करते हैं। निश्चित रूप से गौ माता के संरक्षण के लिए जो भी कदम उठाना है हमारी सरकार निश्चित उठाएगी।
सर, लेकिन इसी में नेता प्रतिपक्ष चरणदास महंत जी कह रहे हैं कि अगर सरकार विधेयक लाती है तो हम पुरजोर तरीके से समर्थन करेंगे।
और पिछले पाँच सालों में जब राज्य में सरकार थी इनकी, गौ माता की कैसे दुर्दशा इनके कार्यकाल में हुई है, कैसे गौ तस्करी को इन लोगों ने बढ़ावा दिया है, तो ये तो गौ माता के बारे में कुछ ना बोलें। हमारी सरकार गौ माता के संरक्षण और संवर्धन के लिए प्रतिबद्ध है और उस दिशा में ठोस और मजबूती से हम काम कर रहे हैं।
जी, तो आपने सुना अरुण साव जी को, जिनका कहना है कि सरकार जो है प्रतिबद्ध है गौ संरक्षण और संवर्धन के लिए और इसी दिशा में काम भी कर रही है। और उन्होंने कहा है कि कांग्रेस केवल राजनीति कर रही है। अब देखना होगा कि आने वाले समय पर इस मुद्दे पर और किस तरीके से बयानबाजी होगी। कैमरामैन रमन शंकर के साथ सौरभ सिंह परिहार, IBC24 Raipur.